A very good morning to all of you. तो आज का जो टॉपिक है रीजनिंग का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है कोडिंग डिकोडिंग यानी सांकेतिक भाषा। संकेतों के माध्यम से जब हम अपने जो विचार हैं उनको जब हम करते हैं तो एक महत्वपूर्ण जो भाषा है सांकेतिक भाषा उसका विकास होता है। तो आज के इस रीजनिंग में हम टॉपिक में हम कोडिंग डिकोडिंग वाला चैप्टर करेंगे। तो ये पेपर की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसमें से तीन या चार क्वेश्चन हर एक पेपर में आते हैं। तो कोडिंग डिकोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो तो इसके लिए हमें कोडिंग डिकोडिंग जो चैप्टर है इसको सीखने के लिए हमें कुछ चीज़ें जाननी होंगी। तो सबसे पहले इंग्लिश अल्फ़ाबेट को लिखने का तरीका। इंग्लिश अल्फ़ाबेट लिखने के लिए A B C D start करेंगे और एम तक लिखेंगे और एम के नीचे एन लिखेंगे। मैं इसको अभी थोड़ी देर बाद बताऊंगा कि मैंने ए बी सी डी इस टाइप से क्यों लिखी। ए बी सी डी इस टाइप से लिखने से आपको एक क्वेश्चन आपका बिना पेन उठाए जो है सॉल्व हो जाएगा। तो इसलिए आपको ए बी सी डी लिखनी है सबसे पहले। तो कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन देखते ही आपने सबसे पहले ए बी सी डी लिख देनी है और एम के नीचे एन करके ऐसे लिखना है। अमूमन हम एम एम यहाँ से लिखते हैं, लेकिन आपने ए बी सी डी लिखना है, एम तक जाना है और एन ओ भी, क्योंकि जो है ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं अल्फ़ाबेट इंग्लिश अल्फ़ाबेट में, तो आपने थर्टीन, एम का नंबर थर्टीन है और यहाँ भी थर्टीन थर्टीन के पेयर में तोड़ दिए। ए का उल्टा जेड है क्योंकि ये फर्स्ट है तो ये लास्ट है, ये सेकंड है तो ये सेकंड लास्ट है, तो इसने आपने इसको जस्ट अपोजिट पार्ट में तोड़ दिया। एम का उल्टा एन है, एल का उल्टा ओ है, के का उल्टा पी है। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो काम ज़्यादा बातें कम। तो पहला क्वेश्चन, यदि क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा, यदि ई ओ डी जी एच का कोड है बी एल ए डी ई, तो C R I C K E T का कोड क्या होगा? तो सबसे पहले कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन देखते ही आपने सबसे पहले क्या लिख देना है, ए बी सी डी। तो ए बी सी डी लिख देना है इस टाइप से। तो और दूसरा क्या करना है, इनको जो लिखने का तरीका है, अगर आपका लिखने का तरीका सही होगा तो आपका एक भी क्वेश्चन में से गलत नहीं होगा, इसकी मेरी गारंटी है। तो सबसे पहले आपने क्वेश्चन को लिख देना है ई ओ डी जी एस लिख दिया, इसका कोड है तो कोड आपने इधर नहीं लिखना है, इसी के नीचे लिखना है, थोड़ा गैप देके ई के नीचे बी एल ए डी ई, ये क्वेश्चन में दिया था ई ओ डी जी एच का कोड बी एल ए डी है। तो लिखने का तरीका आपने इसके नीचे ये लिख देना है। तो हमको पूछ रहा है C R I C K E T, इस कोडिंग डिकोडिंग वाले क्वेश्चन में आपने कैपिटल लेटर का यूज करना है। तो सबसे पहले आप इस कोडिंग डिकोडिंग को करते समय सबसे पहले ए बी सी डी लिख देंगे इस टाइप से। दूसरा तरीका क्वेश्चन को लिखने का इस टाइप से, अगर आपने इतना कर दिया तो आधा क्वेश्चन आपने सॉल्व कर दिया। आप कोडिंग डिकोडिंग करते समय ध्यान से देखेंगे कि ये जो पहला लेटर है ई, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट का जो ये पहला क्वेश्चन में जो ई आया है, ये इसके नज़दीक है या इसके नज़दीक है, तो आपने इसके साथ इसका संबंध देखना है। तो आपने देखा तो ई और बी में क्या संबंध है, ये रहा आपका ई और यहाँ रहा बी, तो एक दो तीन पीछे जाने पर, एक दो तीन पीछे जाने पर आपको बी मिला। फिर इसी प्रकार दूसरा लेटर था ओ, ओ से तीन पीछे जाने पर क्या आपको एल मिला है, एक दो तीन पीछे इस साइड से, तो ओ के बाद पीछे गया एक से स्टार्ट कर रहा हूँ, एक दो तीन, तो तीन पीछे जाने पर भी हमको एल मिल रहा है, तो यानी पैटर्न बन रहा है। पैटर्न का मतलब था कि एक सिस्टमेटिक होना चाहिए, अगर यहाँ तीन पीछे जा रहा है तो यहाँ भी तीन पीछे जाना चाहिए, यहाँ तीन आगे जा रहा है तो यहाँ भी तीन आगे जा रहा है, यहाँ दो आगे जा रहा है तो यहाँ भी दो आगे जाना चाहिए, तो एक सिस्टमेटिक पैटर्न बनना चाहिए। इसी प्रकार से अब थर्ड लेटर देखा डी, तो डी से तीन पीछे जाने पर ए मिल रहा है, एक दो तीन, तो आपको अब पैटर्न मिल गया कि सबके तीन तीन पीछे जाने पर तीन माइनस कर दूंगा, माइनस तीन का मतलब था तीन पीछे जाने पर। आप देख भी सकते हैं ई था, ये वाला था, ई था, इससे तीन पीछे गए, एक दो तीन, तो हमको बी मिला। ऐसी ओ से तीन पीछे गए तो यह भी माइनस तीन, तो पैटर्न बन गया कि माइनस तीन माइनस तीन। एच से भी तीन पीछे गए, ये एच था, इससे भी तीन पीछे गए, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन पीछे जाने पर, पीछे जाने पर माइनस लगाना है, आगे जाएंगे क्योंकि ये ऐसे जा रहा है, ए बी सी डी हम ऐसे जाते हैं, लेकिन अभी हम यहाँ को आ रहे हैं पीछे साइड, तो, तो यानी पैटर्न क्या बना, माइनस तीन माइनस तीन माइनस तीन माइनस तीन। अगर हम इसमें से तीन तीन घटा देंगे तो अपने आप हमको क्या मिल जाएगा, आंसर। तो हमने क्या करना है, जैसे डंडे थे, ये तीर का निशान है, ऐसे लगाना है, और आपको पता है पैटर्न तीन तीन घटाना है, तो सी से तीन पीछे जाने पर, ये सी है, ये इंग्लिश का अल्फ़ाबेट सी है, इसे तीन पीछे जाने पर, एक पीछे जाने पर दो तीन, तो ये आ गया जेड। आर से भी तीन पीछे जाने पर ये रहा आपका आर, तीन पीछे जाने पर एक दो तीन, तो आपको मिला ओ। आई से भी तीन पीछे जाने पर एक दो तीन, एफ मिला। सी से भी तीन पीछे जाने पर एक दो तीन, दोबारा जेड मिला। के, ये के था, ये के है आपका, इससे भी तीन पीछे जाओ, एक दो तीन, एच मिला। ई से तीन पीछे जाने पर ये रहा ई, इससे भी तीन पीछे जाएंगे क्योंकि पैटर्न तीन तीन पीछे जाने का है, एक दो तीन, बी आया। अब ये टी है तो टी से भी तीन पीछे जाएंगे, तो ये टी है, ये आगे हुआ तो पीछे जाने पर एक दो तीन, तो क्या आ गया क्यू, तो आंसर आ गया। जैसे सेकंड क्वेश्चन है, एम ए एन का कोड एन बी ओ है, तो एस के वाई का कोड बताना है। तो सबसे पहले आपने कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन देखते ही ए बी सी डी लिख देनी है इस टाइप से, एम तक लिखना है, फिर एन से इधर को स्टार्ट करना है। फिर दूसरा था कि एम ए एन है, एम ए एन है तो इसके नीचे लिख देना है इसको एन बी ओ। लिखने का तरीका एम, एम के नीचे एन ए इस टाइप से, तो हमको निकालना है एस के वाई का कोड क्या होगा। अगर आपको इसमें पैटर्न पता चल गया तो उसी पैटर्न से करके आप इसको निकाल सकते हैं। तो आप देखिए एम का संबंध ओ से भी हो सकता है, एम का संबंध एन से भी हो सकता है। तो एम के नीचे एन नज़दीक है तो एम है, तो आपने देखा है एम के जस्ट आगे एक जाने पर, ये एम था, एम के जस्ट एक आगे के तो एन आया, एक आगे जाने पर, आगे जाने का मतलब धन, और एक के तो एम के बाद एन आया, एक के बाद बी आता है, ए के बाद बी आता है एक जाने पर, तो यहाँ भी धन एक, एन के बाद ओ, एन था, एन के बाद एक आगे गए तो ओ आया, यानी पैटर्न क्या बन गया, धन एक धन एक धन एक। तो एम से एक आगे जाने पर एन, ए से बी जाने, ए बी जाने पर एक आगे, एन से एक आगे तो ओ मिला, तो यानी पैटर्न बन गया है। तो अब उस, उसी पैटर्न पर आपने तीर लगाना है और एक एक आगे जाना है। तो एस से एक आगे गया तो क्या मिला, एस के बाद क्या आता है, टी, के, के से आगे क्या आता है, के के बाद एल, और वाई, वाई के बाद एक आगे जाने पर ये रहा आपका वाई, तो वाई के बाद एक आगे जाएंगे तो जेड, तो आपका आंसर आ गया टी एल जेड। अब तीसरा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन था, यदि किसी सांकेतिक भाषा में टी ओ वाई को यू क्यू बी लिखा जाता है तो एस ई ए को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा। तो फिर वही बात, कोडिंग डिकोडिंग क्वेश्चन करते समय बस एक बात ध्यान रखनी है कि कोडिंग डिकोडिंग करते समय सबसे पहले ए बी सी डी लिख देनी है। तो ए बी सी डी करके इस टाइप से लिख देना है, लेकिन ए बी सी डी या लिखते समय याद रखना है कि एम के बाद एन इस टाइप से लिखना है। तो थर्टीन का पेयर, फिर थर्टीन के नीचे ऐसे लिखना है। तो सबसे पहले क्वेश्चन लिख देंगे, टी ओ वाई को लिखने कैपिटल लेटर में लिखेंगे, S E T O Y को कहा जा रहा है यू, सॉरी इसको दोबारा लिख देता हूँ, टी ओ वाई को लिखा जा रहा है यू क्यू बी। तो आपने बताना है एस ई ए को क्या लिखा जाएगा, ये बताना है क्वेश्चन। यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि टी ओ वाई को यू क्यू बी कहा जाता है, इसके नीचे लिख देना है। टी ओ वाई को यहाँ पर लिखा, उसको क्या कहा जा रहा है उसको इसके नीचे लिख देना है। अब ए बी सी डी में देखेंगे कि टी के नज़दीक ही देखो, इस टी का संबंध इस बी के साथ भी हो सकता है, इस टी का संबंध इस यू के साथ भी, तो पहले के साथ या लास्ट के साथ संबंध हो सकता है। तो हमने देखा कि अल्फ़ाबेट जो ए बी सी डी लिखते हैं तो ए बी सी डी में टी के नज़दीक यू आता है, जस्ट एक है। तो टी से जब एक आगे गए, टी था यहाँ पर थे हम, एक आगे गए तो एक ही आगे जाने पर यू मिल गया, तो टी में एक जोड़ा तो यू मिला। <clears throat> एक जोड़ने का मतलब है जस्ट आगे, एक आगे जोड़ने पर तो यू आया। ऐसी ओ है, अब ए बी सी डी में देखेंगे एक ओ है। ए बी सी लिखने का ये फ़ायदा यह होगा कि आपको जो है इतनी बार उंगली में देख याद नहीं करना पड़ेगा ए बी सी डी, तो आप यहाँ से देख के जल्दी जल्दी कर सकते हैं। तो ओ है, ओ से दो आगे जाने पर क्यू मिलता है, ये ओ था, एक दो, दो आगे जाने पर क्यू मिला, प्लस टू, प्लस टू का मतलब आगे जाने पर। वाई, वाई से तीन आगे जाने पर एक दो तीन, एक दो तीन, तो यहाँ पर बी मिला तो प्लस तीन। तो ये अच्छा सा पैटर्न बन गया कि plus one plus two plus three, यानी एक अच्छा सा सिस्टमेटिक पैटर्न। तो यही पैटर्न आपने यहाँ भी करना है, plus one plus two plus three, इसमें प्लस वन आगे जाना है, इसमें प्लस टू, इसमें प्लस थ्री, यानी एस से एक आगे जाइए। प्लस वन का मतलब एक आगे जाना है एस से, ये रहा आपका एस, इससे एक आगे जाने पर क्या मिलेगा, एस से आगे जाने पर टी। ई है, ई से दो आगे जाने पर, यहाँ पर क्योंकि पैटर्न सेकंड वाले में दो आगे जाना है तो यहाँ भी हम दो आगे जाएँगे, तो ई से दो आगे जाने पर एक दो, तो क्या मिला जी। अब ए से तीन आगे जाना है तो ए रहा तीन आगे जाना है, इसको नहीं गिनेंगे, ए से कहा तो ए इसको नहीं गिनेंगे, एक दो तीन, तो ये आ गया आंसर टी जी डी। तो पैटर्न भी बन गया। तो इसी प्रकार चौथा क्वेश्चन है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में मास्टर को ये लिखा जाता है तो पैरट को बताना है। तो सबसे पहले मैंने कहा था कि एबीसीडी लिख देनी है, तो फिर एबीसीडी लिखने के बाद आपका काम आसान हो जाएगा और फिर क्वेश्चन को इस टाइप से लिख देना है खड़े करके ऐसे। मास्टर को ये लिखा जाता है तो मास्टर के नीचे लिख देना है, अल्फ़ाबेट नहीं बदलने हैं, अल्फ़ाबेट चेक कर लेना है कि कहीं गलत तो नहीं लिखा उतारा है मैंने। तो फिर आप देखेंगे कि एम का संबंध यू के साथ है या एम का संबंध पी के साथ है। इस पहले वाले का संबंध जरूरी नहीं कि हमेशा पहले वाले के साथ ही हो, लास्ट वाले के साथ भी हो सकता है। तो देखेंगे कि किसके नज़दीक आ रहा है, तो एम और यू देखा हमने, पहले इसके साथ देखना चाहा तो एम यहाँ रहा, यू इतनी दूर है, तो कोई संबंध नहीं हो सकता, इतनी दूर है, एम यहाँ पर है और यू इतनी दूर है, तो संबंध होने में दिक्कत है। तो एम का पी के साथ संबंध हो सकता है क्योंकि एम और पी नज़दीक है, ये दो तीन के बाद मिल जा रहा है। तो हमने देखा एम के बाद एक दो तीन जाने पर, यानी ये तीर आज ऐसे है तिरछा करके, एम से तीन आगे गए तब हमको क्या मिला पी।
अब ये तीर ऐसे है तो यहाँ भी ऐसी आर आगे आ रहा होगा। तो इस आर का संबंध यू के साथ हो रहा होगा। तो आर से तीन आगे जाने पर, एक, दो, तीन यू जाने पर, यहाँ भी तीन आगे जाने पर यू मिल रहा है। इसी प्रकार ए है, ए से ऐसे तीन जाएँगे तो डी मिल रहा है, तीन आगे जाने पर, एक, दो, तीन। इसी प्रकार ई से तीन आगे जाने पर एस मिलेगा, ई है एक, दो, तीन, तो ये जो पैटर्न बना। इसी प्रकार एस से आ, तीन आगे जाने पर भी और टी के डब्ल्यू जाने पर तीन, तो प्लस तीन प्लस तीन तीन का जो है ये पैटर्न बना। तो आपने तीर भी ऐसी बनाना है, यानी पहले का लास्ट के साथ है, इसका इसके साथ है, ये इसके साथ है, ओ का इधर है और आर और आर इधर है। तो आपने ऐसी बनाना है। तो तीन तीन आगे जाना है, पी से तीन आगे जाना है, तो पी का यहाँ नहीं लिखेंगे, लास्ट तीर है तो वहीं पर लिखेंगे। पी से तीन आगे जाने पर, पी है तीन आगे जाने पर एक दो तीन, एस मिला। सेकेंड ए है, ए से भी तीन आगे जाने पर एक दो तीन, तो डी यहाँ पर आएगा क्योंकि तीर ये है इसका। फिर आर है तो आर से भी तीन आगे जाएँगे, एक दो तीन, यू आया। आर से भी तीन आगे जाने पर यू आएगा ही। ओ से तीन आगे जाने पर ए दो तीन, आर आया। टी से तीन आगे जाने पर एक दो तीन, डब्ल्यू आया। तो आंसर आ गया W R U U D S. तो हमने क्या करना है, सबसे पहले कोडिंग डिकोडिंग लिखते समय ए बी सी डी लिखनी है, फिर तीर देखना, पहले का संबंध लास्ट के साथ भी हो सकता है या पहले के साथ भी हो सकता है। एम का संबंध जरूरी नहीं कि यू के साथ ही हो, पी के साथ भी हो सकता है, तीर देखना है। फिर एक क्वेश्चन, यदि किसी सांकेतिक भाषा में डॉक्टर को R O T C O D लिखा जाता है तो स्टूडेंट को क्या लिखा जाएगा। तो सबसे पहले आपने कोडिंग डिकोडिंग लिखनी है, लिखते समय आपने ए बी सी डी लिखना है। तो D O C T O R को लिखा जा रहा है R O T C O D. तो एक नए टाइप का क्वेश्चन आ गया। आपने देखा कि डी ओ सी टी इस डॉक्टर अल्फ़ाबेट, इसमें इंग्लिश के जितने अल्फ़ाबेट यूज हो रहे हैं, जैसे डी यूज हो रहा है, ओ यूज हो रहा है, सी यूज हो रहा है, टी ओ आर ओ, उन्हीं वर्ड को आगे पीछे घुमा के ये शब्द बनाया गया है। यानी कोई नया कोडिंग नहीं किया गया है, उसी डॉक्टर को आगे आर को पहले लगा दिया। तो इस प्रकार हमने क्या किया, उसी शब्द के शब्दों अक्षरों को आगे पीछे करके नया शब्द बना दिया। तो हम यहाँ भी ऐसे करेंगे, स्टूडेंट के भी आगे पीछे वर्ड जो शब्द, इसके जो अल्फ़ाबेट हैं इनको भी आगे पीछे करके इसी से नया शब्द बनाएंगे, इसमें कोडिंग डिकोडिंग नहीं करेंगे। तो आपको पता है ये डी जो ये फर्स्ट में था वो लास्ट में चले गया, तो यहाँ जो एस फर्स्ट में है वो लास्ट में चले जाएगा। आर जो लास्ट में था वो फर्स्ट में आ गया, तो यहाँ जो टी था वो फर्स्ट में आ जाएगा। आपको पता है जो सेकंड में था वो यहाँ से लास्ट चले जा रहा है, तो इधर ये टी यहाँ आ जाएगा और ये वाला कहाँ चले जाएगा, एन यहाँ आ जाएगा। इसी प्रकार से यू जो है यहाँ चले जाएगा और ई यहाँ चले जाएगा और डी अपनी जगह पर ऐसे ही रहेगा। तो बन गया T N E D U T S. यानी इस क्वेश्चन में हमने कोडिंग डिकोडिंग का कोई alphabet A B C D use नहीं किया हम, क्योंकि इस क्वेश्चन में देखते ही हमको पता चल गया कि जो डॉक्टर के डी है, ओ है, सी टी ओ आर है, उन्हीं अल्फ़ाबेट को यूज करके हुए ये शब्द बनाए गए हैं।
अगला क्वेश्चन है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में एफ़ I L E को यू आर ओ भी लिखा जाता है तो एल I F T को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा? इस प्रकार का क्वेश्चन होगा। तो आपको बताया था कोडिंग डिकोडिंग क्वेश्चन में ए बी सी डी लिख देना है। तो ऐसे ए बी सी डी क्यों लिखना है? क्योंकि इस टाइप का ये क्वेश्चन इस टाइप से भी आ सकता है। तो अब आपको पता चलेगा कि मैंने ए बी सी डी ऐसे क्यों लिखा है। तो सबसे पहले तो आपने देखा कि एफ़ I L E है, तो एफ़ का जो आपने जैसे ही देखा एफ़, तो आपको देखा कि एफ़ के जस्ट नीचे, जस्ट उल्टा उसका एफ़ का उल्टा क्या है? यू, ये मिला। आई के नीचे क्या है? आर. तो इस ऐसे लिखने से ए बी सी डी आपका ये क्वेश्चन ऐसे सॉल्व हो जाएगा मौखिक। एल का जस्ट उल्टा, ये देखो एल है तो उसके नीचे क्या है? ओ। ई के नीचे क्या है? वी. ये रहा आपका ई, ई के नीचे वी. यानी एफ का उल्टा यू होता है, आई का उल्टा आर होता है, एल का उल्टा ओ होता है। तो इस प्रकार आप इसका भी उल्टा देख देंगे। तो एल के नीचे कौन है? जैसे एल है तो ओ, आई है, ये आई है तो आई के नीचे कौन है? आर. एफ है, एफ के नीचे कौन है? यू. टी है, ये टी है तो यानी नीचे का मतलब ऊपर, इसका उल्टा कौन है? जी। तो इतनी आसानी से हमने ये जो है क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। आपने ए बी सी डी लिखा, ऐसे लिखने से आपको ये फ़ायदा हुआ कि जस्ट इसके उल्टे जो है आंसर हमको मिल गए आपको देखने। अब अगला क्वेश्चन है, यदि किसी सांकेतिक भाषा में P U R S E को ओ एस ओ जेड लिखा जाता है तो एम ओ एन ई को उसी भाषा में क्या लिखा जाएगा? तो आपने क्वेश्चन ए बी सी डी लिखना है, फिर आपने जो है क्वेश्चन ऐसे उतार देना खड़े करके। तो हमको मनी का बताना है, तो सबसे पहले आपने देखना है इस पी का संबंध ओ से भी हो सकता है, पी का संबंध जेड से भी हो सकता है। अब पी ये रहा, जेड यहाँ बहुत दूर है, तो इसका मतलब यहाँ संबंध यही होना है उसने। तो आपने देखा पी से ओ की दूरी, पी से जस्ट एक आगे जाने पर, ये पीछे जाने पर है, ये पी था आपका, ये पी था, इससे ओ के साथ संबंध देखना, तो आपने देखा कि पी से जब मैं एक पीछे जाऊंगा तब ओ मिल रहा है, तो यहाँ माइनस ए करने पर जो है ओ मिला। यू, अब यू रहा, ये यू, यू का एस में देखना है, तो आपको पता है ये एक दो, यानी दो पीछे गया मैं, ये यू था, एस में पहुंचना था, एक दो, तो दो पीछे जाने पर ये मिल रहा था। ऐसी आर और ओ का देखना था, ये रहा आपका आर, इससे तीन पीछे गए, एक दो तीन, तो ओ मिला। ये इससे चार पीछे जाएंगे, इससे पाँच पीछे जाएंगे, तो आपको ये पैटर्न मिल जाएगा। आप चेक भी कर सकते हैं, ई से पाँच पीछे जाने पर क्या जेड मिला है, नहीं मिला है, तो ई से पाँच पीछे जाने पर एक दो तीन चार पाँच, तो जेड मिला। तो इस प्रकार से पैटर्न बन गया। पहले वाले में एक जाना पीछे, इसमें दूसरे में दो, तो इस टाइप से यहाँ भी आपने इसी टाइप से पैटर्न करना है। तो एम से एक पीछे जाएंगे क्योंकि स्टार्टिंग में एक पीछे जाना है, तो एम से एक पीछे जाने पर ये एम से एक पीछे जाने पर एल मिलेगा। ओ से कितना पीछे जाएंगे? दो, क्योंकि सेकंड वाले में पैटर्न क्या है, दो पीछे जाना है। तो ये रहा आपका ओ, दो पीछे जाने पर एक दो, तो एम मिला। एन से तीन पीछे जाएंगे क्योंकि तीसरे वाले में तीन पीछे जाना है, तीन, तो एन ये रहा एन, तीन पीछे जाओ, एक दो तीन, के मिला। ई से कितना पीछे जाएंगे? चार, ये ई से पीछे आओ, एक दो तीन चार, ए मिला। वाई से पाँच पीछे जाएंगे, वाई से पाँच पीछे, एक दो तीन चार पाँच, टी मिला। तो हमारा आंसर आ गया L M K A T.